हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं करेले की भरवा की रेसिपी लेके आई हूँ फ्रेंड्स। काफ़ी लोग इसे पसंद करते हैं। करेला कड़वा होता है, फिर भी लोग इसे खाना पसंद करते हैं क्योंकि काफ़ी ही टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं शुरू करती हूँ इसे बनाना। मैं सबिता आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। यदि फ्रेंड्स मेरी ये रेसिपी आप लोग को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं करेले को अच्छी तरीके से वॉश कर ली हूँ और अच्छे तरीके से सुखा ली हूँ। तो ये मेरे छोटे छोटे करेले हैं, आप इसके जगह लंबे करेले भी ले सकते हैं। और छोटे और लंबे से कोई मतलब नहीं है फ्रेंड्स, सिर्फ थोड़ी सी फूली हुई होनी चाहिए, नहीं मोटे होने चाहिए, जिससे उसका बिया आसानी से निकाल सके। तो ये देखिए मैं करेले के दोनों साइड से अच्छी तरीके से काट लेती हूँ और इसके बीच में चीरा लगा करके इसके सारे बिये बाहर निकालने हैं। बहुत जगह फ्रेंड्स अलग-अलग तरीके से बनते हैं और सभी को अपना बना बनाने का तरीका है फ्रेंड्स। तो मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले इसके बीए निकाल लेती हूँ अच्छे तरीके से, इसके बाद ही मैं आगे का प्रोसेस शुरू करती हूँ। तो ये देखिए काफ़ी सावधानी से इसमें चीरा लगाना फ्रेंड्स, हाथ कटने का डर रहता है इसलिए सावधानी से ही निकालना है चीरा लगा के। तो ये देखिए उंगली की मदद से या आप चम्मच की मदद से भी निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैं सारे बीए को अंदर से निकाल ली हूँ और ये देखिए मेरे सारे बीए निकल गए हैं सभी करेले से। तो चलिए इस तरह से, और आप चाहें तो इसके ऊपर के छिलके हटा सकते हैं, तो मैं छिलके नहीं हटाती हूँ फ्रेंड्स, बिना छिलके का ही मैं बनाऊँगी। काफ़ी टेस्टी लगते हैं और बहुत ही हेल्दी ये रेसिपी है फ्रेंड्स, तो ज़रूर इसे खाना चाहिए। तो ये देखिए सभी करेले को मैं एक कुकर में डाल दी हूँ। एक सीटी या दो सीटी आप लगा देंगे और उसमें नमक मैं डाल दी हूँ, जिससे थोड़ा कड़वापन इसका कम हो जाए और क्या है कि करेला में भी नमक का थोड़ा सा फ्लेवर चले जाए। तो चलिए इधर आगे का मसाला मैं तैयार करती हूँ। तो इसके लिए देखिए मेरी कढ़ाई अच्छी तरीके से गर्म हो गई है, उसमें मैं तेल डाल दी हूँ। अब फोरन के रूप में मैं जीरा और राई का यूज की हूँ और थोड़ा सा हींग का मैं यूज की हूँ थोड़ा अच्छे फ्लेवर के लिए। और फ्रेंड्स मेरी गले बैठी हुई गला बैठी हुई है फ्रेंड्स, इसलिए एडजस्ट कर लीजिएगा। तो ये देखिए प्याज को मैं छोटे-छोटे टुकड़े में काट के दे दी हूँ। दो प्याज का मैं यूज की हूँ। आप इसके जगह इसका पेस्ट बना करके भी दे सकते हैं या कद्दूकस करके भी। तो प्याज का कलर देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से मेरी चेंज हो चुकी है। तो इसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ, साथ में ये सरसों का पाउडर दी हूँ फ्रेंड्स, मैं चार चम्मच यूज की हूँ। और ये जीरा पाउडर मैं एक चम्मच यूज की हूँ। और ये देखिए मैं जो बिया निकाल के रखी थी उसे भी दरदरा कूट ली हूँ।
साथ ही मैं ये हल्दी पाउडर मैं आधा चम्मच यूज़ की हूँ और ये धनिया पाउडर मैं दो चम्मच यूज़ की हूँ। तो ये देखिए जिस में मैं कूट के रखी थी उसी में पानी मिला करके मैं थोड़ा सा डाल दी हूँ। फ्रेंड्स, इसमें सरसों का बहुत ही फ्लेवर अच्छा लगता है। यदि आप सरसों नहीं देना चाहते हैं तो उसे स्किप भी कर सकते हैं या चार चम्मच के जगह दो चम्मच भी ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए मसाले को और भी टेस्टी और स्वादिष्ट मैंने कि स्पाइसी बनाने के लिए मैं लाल मिर्च का पाउडर दी हूँ और साथ में हरी मिर्च को भी मैं छोटे छोटे टुकड़े में काट के दे दी हूँ। नमक स्वाद के अनुसार दी हूँ। आप हरी मिर्च को दरदरा कूट के भी दे सकते हैं या पेस्ट बना के भी दे सकते हैं। तो काफ़ी ही स्पाइसी और काफ़ी टेस्टी बन के मसाला तैयार होगी फ्रेंड्स। मसाले को तब तक भूनना है जब तक कि साइड से तेल ना छोड़ने लगे। अब फ्रेंड्स भरवा का मैंने कि भरवा का तो ये जब तक मसाला अच्छे से नहीं भुनाएगी भरवा का स्वाद नहीं आती है फ्रेंड्स, क्योंकि भर, करेले के भरवा का स्वाद आपके इस मसाले में ही छिपी रहती है। इसलिए मसाले को जितने अच्छे तरीके से भूनिएगा उतना ही टेस्टी आपके करेले के भरवा तैयार होगी। तो आप देख सक रहे हैं कि मेरा करेला का मसाला जो है काफ़ी अच्छे तरीके से फ्राई हो चुकी है, काफ़ी अच्छे तरीके से भुना भी गई है। कम तेल में ही मैं इसे भून रही हूँ फ्रेंड्स, और एक दो बार और भूनूंगी, इससे ज़्यादा अब नहीं भूनना है, लगभग मेरी भुना गई है। तो आप ये देख सकते हैं कि चारों साइड से तेल भी ये छोड़ रही है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। मसाले को मैं गैस ऑफ कर दी हूँ। तो ये देखिए मेरी मसाला भी तैयार है और करेला भी मेरे बॉयल हो चुकी है। दो सीटी में लगाई थी फ्रेंड्स, और इसका मैं देखिए पानी भी निकाल ली हूँ। तो चलिए एक एक करके सारे करेले में मसाले को मैं भर देती हूँ। और काफ़ी अच्छी तरीके से भरना है फ्रेंड्स, और इतना मसाला नहीं भर देना है कि ऊपर से झांकने लगे, इतना ही भरना है फ्रेंड्स कि आपके दोनों साइड से दबाने पे करेला अच्छे तरीके से बंद हो जाए। और तलते समय फ्रेंड्स ये होती है कि मसाले ज़्यादा निकलने लगते हैं बाहर, वो तभी निकलती है जब करेला में मसाला आप ओवर कर देते हैं, यानी कि जगह से ज़्यादा भर देते हैं तभी वो निकलती है। तो थोड़ा लेवल कम ही रखिएगा फ्रेंड्स, तो मसाले नहीं निकलेंगे। यदि आपके मसाले निकलते भी है फ्रेंड्स कम में भी, तो एक उपाय है फ्रेंड्स कि जब भर लीजिएगा तो आप इस करेले को धागे की मदद से लपेट दीजिएगा। तो चलिए अब तलना शुरू करते हैं करेले को। तो ये देखिए मेरी पैन अच्छे तरीके से गर्म हो चुकी है, उसे मैं तेल डाल दी हूँ।
और ये देख सक रहे हैं कि मैं करेले को कैसे बांध के रखी हूँ, जिससे दोनों साइड से बंधी रही और उसका मसाला बाहर न आए। तो हल्के हाथ से ही बंद कीजिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो करेला टूटने का भी चांस रहता है, क्योंकि करेला बॉयल रहती है। तो इस तरीके से चिमटे की मदद से आप उलट पुलट कर सकते हैं या छोलनी की मदद से भी आप उलट पुलट कर सकते हैं। और इसे तब तक फ्राई करना है फ्रेंड्स, रोस्ट करना है जब तक इसके कलर थोड़ा सा चेंज न हो जाए। और काफ़ी ही स्वादिष्ट ये लगते हैं फ्रेंड्स। तो करेला का भरवा इतने पसंद आते हैं खाने में कि एक इंसान दो से चार करेला भी खा ले, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और इतने ज़बरदस्त लगते हैं कि बार बार यही बना के खाने की इच्छा होती है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए मैं उलट पलट कर कर के इसे ढक के भी पका रही हूँ और उलट पुलट कर कर के इसके कलर चेंज होने तक इसे फ्राई भी कर रही हूँ। और इसे फ्रेंड दाल चावल रोटी किसी के साथ भी आप खा सकते हैं, पूरी पराठा के साथ भी खा सकते हैं। सफ़र में आप जा रहे हैं तो बाहर भी ले जा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए मेरी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है, मैं गैस ऑफ कर दी हूँ, इसे एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो चलिए मेरी इस रेसिपी को आप लोग एंजॉय कीजिए, फिर मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। लेकिन हाँ फ्रेंड्स, खाने के पहले ये धागे ज़रूर निकाल लीजिएगा। तो चलिए फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा। Take care, bye friends, thank you.